नमस्कार दोस्तों, rysonsgarage में फिर से एक बार आपका स्वागत है। और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे एक Royal Enfield Classic का clutch cable रिप्लेस करते हैं वो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले आपको एक 12 एम एम का पाना लेना है और इस clutch cable को इधर दो नट रहेंगे, ये दोनों नट आपको लूज करने हैं और इस नट को लूज करके पूरा इस साइड लेके आए। फिर आपको एक पकड़ लेके इस केबल को इस अटैचमेंट से अलग करना है। तो ये रबर को थोड़ा खींच के साइड में कीजिए ताकि पकड़ से आप ऐसे केबल को पकड़ सको और ऐसे पकड़ के केबल को इस अटैचमेंट से अलग करना है। तो ये हो गया मेरा केबल अलग। अब आपको ऊपर के साइड में आना है और ऊपर के साइड में आने के बाद इधर आपको क्लच का लेवर ऐसे दबा के रख के केबल को पहले इस लूप से बाहर निकालना है और ऐसे 90 डिग्रीज के एंगल पे आके आपको केबल को नीचे खींचना है और लीवर से अलग करना है। फिर आपको जाना है फिर से नीचे और इधर जो आपने नट लूज करके रखे थे उस केबल को अभी खींच के ऐसे बाहर निकाले। तो इससे आपका केबल निकाल के हो जाता है। तो केबल खींचने से आपके पूरे बाइक से अलग हो जाएगा। तो अब हम डालेंगे नया केबल। तो पहले आपको केबल को हेडलाइट केसिंग से पास करना है और हेडलाइट केसिंग के इधर पीछे के साइड से आप केबल को ऐसे खींच सकते हो, तो जितना चाहे उतना खींचे। फिर आइए ऊपर के लीवर के पास और ऐसे नीचे से केबल को लीवर के अंदर डाले और खींच के ऐसे इस लूप में डाले। तो इधर ऊपर का काम आपका हो गया है। अब आपको आना है नीचे और नीचे जिस लूप से आपने इस केबल को बाहर निकाला था उस लूप में डाले। फिर जो नट आपने निकाला था वो वापस लगाइए और ये नट वापस लगाने के बाद जो रबर आपने निकाली थी वो अभी आपको वापस लगानी है और रबर वापस लगाने के बाद आपको केबल को इधर के लीवर से कनेक्ट करना है। बाद में क्लच आप एडजस्ट कर सकते हो, ये दोनों नट को जितना चाहिए उतना लूज करके, जैसे आपका फील था क्लच का उसके हिसाब से आपको क्लच को एडजस्ट करना है, ये दोनों नट को आगे पीछे करके। तो ऐसे एडजस्ट करने के बाद आपका केबल रिप्लेस करके हो जाता है। तो अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आ जाए और ऐसे आपको कोई भी मेरा नया वीडियो मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।